बहुत तकलीफ होती है जब आप योग्य हो और लोग आपकी योग्यता ना पहचाने।
और राइट दोस्तों, क्या आप भी चाहते हो कुछ इस प्रकार का हैप्पी एनिवर्सरी वाला स्टेटस वीडियो क्रिएट करके विश करना? तो आज की इस वीडियो में मैं आप सभी को सिखाऊंगा इस तरह का आपको एनिवर्सरी वाला स्टेटस वीडियो आपको कैसे क्रिएट करना है। इस तरह का एनिवर्सरी वाला स्टेटस वीडियो दोस्तों क्रिएट करने के लिए आपको एक एप्लीकेशन का ज़रूरत पड़ेगा जिसका नाम है काइनमास्टर। और काइनमास्टर ऐप का लिंक मेरे वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आपको मिल जाएगा। अगर दोस्तों आप लोग मेरे से अगर कोई भी वीडियो एडिटिंग करवाना चाहते हो तो दोस्तों मुझे कमेंट या इंस्टाग्राम पर मैसेज जरूर करना। तो सिंपली से आपको क्या करना है, काइनमास्टर ऐप आपको डाउनलोड करके ओपन करना है। काइनमास्टर ओपन करने के बाद आपको काइनमास्टर का इंटरफेस कुछ इस प्रकार से आपको मिलेगा। सिंपली से न्यू प्रोजेक्ट में क्लिक करके आपको nine is to sixteen ratio select करना है और नीचे आपको एडवांस सेटिंग मिलेगा, यहाँ पर आ जाना है। आपको सबसे पहले इसको फिल करना है और आपको डिफ़ॉल्ट फोटो ड्यूरेशन फोर सेकंड रखना है और ट्रांजैक्शन इफेक्ट को आपको वन पॉइंट फाइव सेकंड रख के आपको नीचे क्रिएट में क्लिक करना है, ठीक है। उसके बाद दोस्तों यहाँ पर आपको राइट साइड के थोड़ा ऊपर आपको मिलेगा मीडिया ऑप्शन। इस मीडिया ऑप्शन में जाके कम से कम आपको दोस्तों थर्टी सेकंड वीडियो के लिए बारह फोटो आपको ऐड करना है। दोस्तों फ़ोटो ऐड करने के बाद आपका वीडियो का इंटरफेस कुछ इस प्रकार से आपको देखने को मिलेगा। अगर दोस्तों फ़ोटो ऐड करने के बाद आपका फ़ोटो का साइज़ अगर कुछ इस प्रकार से छोटा आ रहा है तो आपको क्या करना है, आपको दोस्तों सिंपली से फ़ोटो में क्लिक करना है। आपको दोस्तों राइट साइड की थोड़ा ऊपर आपको पेन एंड जूम का ऑप्शन मिलेगा, इसमें क्लिक करना है और दो उंगली से आपको इस फ़ोटो को इस तरह से आपको जूम करना है फ्रेम के साइज़ मुताबिक, ठीक है। उसके बाद दोस्तों बगल में आपको डबल लाइन मिलेगा, इसमें आपको क्लिक करना है, जो कि दोस्तों मैं पहले से ही सभी फ़ोटो को एडजस्ट कर चुका हूँ। फ़ोटो को एडजस्ट करने के बाद आपको जो प्लस वाला आइकन दिख रहा है इसमें आपको क्लिक करना है और आपको थोड़ा नीचे आपको एक ट्रांजैक्शन मिलेगा स्टेप स्लाइड। दोस्तों ये ट्रांजैक्शन इफेक्ट आपको सबसे पहले प्लस वाला आइकन में आपको जीरो फाइव सेलेक्ट करना है। उसके बाद दोस्तों प्लस वाला आइकन में क्लिक करके आपको दोस्तों आपको क्या करना है, एक से लेकर छः तक आपको ट्रांजैक्शन इफेक्ट आपको कंटिन्यू सभी प्लस वाला आइकन में आपको कुछ इस प्रकार से दोस्तों आपको ऐड करते जाना है। तो दोस्तों यहाँ पर मैं फटाफट से सभी प्लस वाला आइकन में ये वाला ट्रांजैक्शन इफेक्ट ऐड कर लेता हूँ। उसके बाद दोस्तों आपको दिखाता हूँ। तो दोस्तों यहाँ पर लगभग मैं सभी फ़ोटो में ये वाला ट्रांजैक्शन इफेक्ट ऐड कर चुका हूँ। अगर दोस्तों ये वाला ट्रांजैक्शन इफेक्ट डाउनलोड करना चाहते हो तो यहाँ पर होम वाला आइकन में आपको क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद दोस्तों नेट ऑन करना है। यहाँ पर आपको राइट साइड की थोड़ा बगल में आपको सर्च का ऑप्शन मिलेगा, इसमें क्लिक करना है और दोस्तों यहाँ पर आपको स्टेप स्लाइड ट्रांजैक्शन इफेक्ट मतलब दोस्तों स्टेप स्लाइड आपको लिख लेना है। लिखने के बाद दोस्तों यहाँ पर आपको सर्च करने के बाद आपका ट्रांजैक्शन इफेक्ट आ जाएगा। आपको डाउनलोड करके इस प्रकार से आपको सभी फ़ोटो में ऐड करना है। ट्रांजैक्शन इफेक्ट ऐड करने के बाद दोस्तों जो फर्स्ट फोटो है इसका लेंथ आपको दोस्तों थोड़ा कमा लेना है कुछ इस प्रकार से, ठीक है।
इतना दूर लेंथ कमाने के बाद दोस्तों जो एंड पोजीशन का फोटो है इसका लेंथ आपको करीब थर्टी सेकेंड के आसपास रखने के बाद इसको राइट साइड ट्रिम करना है। आपको दोस्तों राइट साइड की थोड़ा ऊपर आपको इस एरो में क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद दोस्तों यहाँ का रेजोल्यूशन आपको देख लेने के बाद नीचे आपको वीडियो को सेव एस करना है, जो कि मैं पहले से ही एक वीडियो को सेव एस कर चुका हूँ। उसके बाद दोस्तों वीडियो को सेव होने के बाद वीडियो की स्टार्टिंग पोजीशन में आना है, ट्रांजैक्शन इफेक्ट में क्लिक करना है और यहाँ पर आपको लास्ट से आपको थर्ड नंबर ट्रांजैक्शन इफेक्ट मिलेगा। यहाँ पर फंड ट्रांजैक्शन, आपको दोस्तों यहाँ पर फंड ट्रांजैक्शन का जो थर्ड नंबर ट्रांजैक्शन इफेक्ट है आपको दोस्तों कुछ इस प्रकार से वीडियो के एंड तक आपको इसको ऐड करना है, ठीक है। तो दोस्तों यहाँ पर आप लोग देख रहे हो मैं एंड तक ट्रांजैक्शन इफेक्ट को ऐड कर चुका हूँ। उसके बाद दोस्तों आपको क्या करना है, एक से लेके मतलब दोस्तों फर्स्ट फोटो से लेके एंड पोजीशन फोटो तक आपको दोस्तों इसका विग्नेट आपको ऑन करना है। सिंपली से आपको सिर्फ फोटो में क्लिक करके नीचे विग्नेट आपको ऑन करना है। तो दोस्तों मैं लगभग सभी फोटो का विग्नेट ऑन कर चुका हूँ और लेयर ऑप्शन में आपको फिर से क्लिक करना है। आपको इफेक्ट ऑप्शन में जाना है, नीचे आपको मिलेगा बेसिक इफेक्ट, आपको ब्लर वाला इफेक्ट ऐड करना है और ब्लर को आपको क्या करना है, वीडियो के चार और इस तरह सेट करना है। सेटिंग ऑप्शन में जाके इसका लेंथ ही रखना है। लेंथ ही रखने के बाद इसको कर लेना है आपको वीडियो के एंड तक। एंड तक करने के बाद आपको आ जाना वीडियो के स्टार्टिंग पोजीशन में, लेयर ऑप्शन में जाके आपको मीडिया ऑप्शन सेलेक्ट करना है। इस बार आपको एनिवर्सरी वाला Template Video को ऐड करना है और Template Video को स्प्लिट स्क्रीन में जाके इसको फिल स्क्रीन करना है, ठीक है। उसके बाद आपको थोड़ा नीचे मिलेगा आपको ब्लेंडिंग ऑप्शन, आपको कर लेना है स्क्रीन। स्क्रीन करने के बाद लेयर ऑप्शन में जाके आपको मीडिया ऑप्शन में आना है। आपने जो वीडियो एक्सपोर्ट किया था उस वीडियो को ऐड करना है और वीडियो का लेंथ आपको थोड़ा छोटा करना है। दोस्तों यहाँ पर फ्रेम का बॉर्डर जहाँ से स्टार्ट हो रहा है यहाँ पर आपको इस वीडियो को बैठाना है और दोस्तों बॉर्डर के लाइन मुताबिक आपको दोस्तों इस वीडियो को आपको जूम करना है और आपको यहाँ पर लेफ्ट साइड के ऊपर थ्री डॉट में क्लिक करके सेंड टू बैकवर्ड कर लेना है। इस बार आपको क्या करना है, लेयर ऑप्शन में जाके मीडिया ऑप्शन में आना है। आने के बाद दोस्तों यहाँ पर आपको फ्रेम में फ़ोटो ऐड करना है, ठीक है। सिंपली से फ़ोटो को ले लेना है और आपको क्रॉपिंग ऑप्शन मिलेगा, इसका मार्क्स ऑन करना है। शेप्स में जाके आपको हार्ड वाला शेप सेट करना है, ठीक है। और हार्ड वाला शेप्स को आपको कुछ इस प्रकार से आपको थोड़ा छोटा करना है। आप चाहो तो फोटो का लेंथ इस प्रकार से जूम कर सकते हो। यहाँ पर नीचे जो फेदर मिल रहा है इस फेदर को आपको दोस्तों करीब 15 के आसपास आपको रख लेना है, ठीक है। उसके बाद दोस्तों आपको एक बार बैक आ जाना है और आपको इस फोटो का लेंथ छोटा करना है। और यहाँ पर जो दोस्तों आपको हार्ट दिखने को मिलेगा दोस्तों, इस हार्ट के साइज मुताबिक आपको इस फोटो को आपको छोटा या छोटा या बड़ा आपको करना है, ठीक है। इस, इस प्रकार से करने के बाद आपको इस थ्री डॉट में क्लिक करके इसको सेंड टू बैकवर्ड कर लेना है। करने के बाद दोस्तों इसमें क्लिक करके आपको वीडियो के एंड पोजीशन में इस फोटो को ले आना है। उसके बाद स्टार्टिंग पोजीशन में आके इस फोटो में क्लिक करना है जो फोटो आपने ऐड किया था। आपको दोस्तों थ्री डॉट में जाके इसका एक डुप्लीकेट लेना है और डुप्लीकेट को आपको दोस्तों ऊपर बैठा लेना है कुछ इस प्रकार से, ठीक है।
लाइन मुताबिक आपको डुप्लीकेट को बैठाने के बाद दोस्तों आपको यहाँ पर रिप्लेस ऑप्शन मिलेगा, रिप्लेस में क्लिक करना है और क्लिक करने के बाद दोस्तों यहाँ पर आपको क्या करना है, एक फ़ोटो और ऐड करना है और इस फोटो को भी आपको सेंड टू बैकवर्ड कर लेना है, ठीक है। इसी तरह दोस्तों एक फ़ोटो और डुप्लीकेट लेके आपको नीचे बैठाने के बाद आपको वीडियो का एंड तक सेलेक्ट कर लेना है। तो दोस्तों यहाँ पर तीनों फ़ोटो को मैं अच्छे से एडजस्ट कर चुका हूँ। उसके बाद आपको वीडियो के स्टार्टिंग पोजीशन में आके लेयर ऑप्शन में जाके टेक्स्ट ऑप्शन सेलेक्ट करना है, जिसके नाम से ये वाला एनिवर्सरी वाला वीडियो एडिट कर रहे हो दोस्तों उसका नाम आपको कुछ इस प्रकार से आपको लिख लेना है, ठीक है। नाम लिखने के बाद आपको डबल ए में जाना है, कोई भी स्टाइलिश फ्रंट आपको सिलेक्ट कर लेना है जो आपको बेटर लगता है। उसके बाद आपको थोड़ा नीचे मिलेगा आउटलाइन, इसको इनेबल करना है और आपको प्लस वन करना है, ठीक है। आपको ब्लैक कलर को करना है वाइट, वाइट करने के बाद इसका लेंथ थोड़ा आपको जूम करना है और आपको इस प्रकार से आपको थोड़ा जूम करके इस पोजीशन में आपको दोस्तों साइज एडजस्टमेंट करके आपको बैठा लेना है, ठीक है। बैठाने के बाद दोस्तों थोड़ा नीचे मिलेगा ग्लो ऑप्शन, इसको इनेबल करना है। येलो कलर को आपको करना है ब्लैक और ब्लैक को आपको कर लेना है दोस्तों 25 के आसपास, ठीक है। उसके बाद दोस्तों इसका लेंथ आपको कर लेना है दोस्तों पूरा वीडियो के एंड तक, ठीक है। एंड तक करने के बाद स्टार्टिंग पोजीशन में आना है और आपको लेयर ऑप्शन में जाके स्टिकर में आना है और आपको बटरफ्लाई वाला स्टिकर दोस्तों आपको डाउनलोड कर लेना है, ठीक है। तो सिंपली से यहाँ पर बटरफ्लाई वाला स्टिकर मैं ले लेता हूँ। आपको जो बटरफ्लाई बेटर लगता है जो कलर का आपको उसको ले लेना है। लेने के बाद दोस्तों यहाँ पर आपको नीचे इस पोजीशन में आपको बैठा लेना है कुछ इस प्रकार से, ठीक है। बैठाने के बाद दोस्तों आपको क्या करना है, इसका लेंथ आपको वीडियो के एंड तक आपको करना है, ठीक है। वीडियो के एंड तक करने के बाद स्टार्टिंग पोजीशन में आके इसका एक डुप्लीकेट लेना है और डुप्लीकेट को दोस्तों उसके नीचे आपको इस प्रकार से बैठा लेना है। आप जैसे दोस्तों वीडियो को प्ले करोगे तो दोस्तों आपका वीडियो कुछ इस प्रकार से रेडी हो जाएगा। दोस्तों वीडियो में साउंड ऐड करने के लिए ऑडियो ऑप्शन में जाना है, कोई भी एक सॉन्ग आपको जो बेटर लगता है उसमें सिर्फ दोस्तों आपको क्या करना है, इसमें क्लिक करना है और दोस्तों प्लस वाला आइकन जो आपको दिख रहा है दोस्तों यहाँ पर आपको प्लस वाला आइकन में जैसे ही आप क्लिक करोगे तो दोस्तों यहाँ पर नीचे सॉन्ग ऐड हो जाएगा, ठीक है। तो दोस्तों यहाँ पर मैं सॉन्ग ऐड नहीं करता हूँ। तो दोस्तों आपको मैं वीडियो भी प्ले करके दिखा देता हूँ किस तरह से मेरा वीडियो एडिटिंग हुआ है। अगर दोस्तों आपको इस तरह का वीडियो एडिटिंग करने में अगर आपको कोई भी प्रॉब्लम आता है तो प्लीज़ मुझे कमेंट करके ज़रूर बताना। तो दोस्तों आज के वीडियो में इतना ही था। अगर दोस्तों आप सभी को इस तरह का वीडियो एडिटिंग अगर पसंद आया है तो प्लीज़ लाइक शेयर कमेंट जरूर करना। वीडियो को दोस्तों फुल एचडी में सेव करने के लिए आपको राइट साइड के ऊपर इस एरो में क्लिक करना है और आपको यहाँ पर टेन एटी पी सेलेक्ट करना है और एट एम बी पी एस करने के बाद वीडियो को नीचे सेव एस कर लेना है, ठीक है। जो दोस्तों यहाँ पर आपका वीडियो गैलरी में सेव हो जाएगा, आप कहीं पर भी शेयर कर सकते हो। तो दोस्तों आज के वीडियो में इतना ही था। अगर इस वीडियो को आप सभी को पसंद आया है तो प्लीज़ लाइक शेयर कमेंट जरूर करना। तो दोस्तों मिलते हैं एक न्यू इंटरेस्टिंग न्यू वीडियो के साथ।